तो ये वाला वीडियो मेरे सब्सक्राइबर्स, मेरी ऑडियंस के लिए नहीं है। ये वीडियो है आ, कुछ एडटेक ब्रांड्स के लिए जो मेरे पास आते हैं और वो ये कहते हैं कि आप हमारा प्रमोशन कर दीजिए, लेकिन आपके आपके वीडियोस पे व्यूज़ कम आ रहे हैं तो हम आपको इतना नहीं पे करेंगे जितना आप मांग रहे हैं। तो मैं आपको पहली बात बता दूँ कि आ, आप किसी कंटेंट क्रिएटर की जो वैल्यू है वो पहली बात तो उसके व्यूज़ से नहीं आंक सकते हैं, ठीक है। उसने जितना हार्डवर्क किया है अभी तक, जिस स्टेज पर वो है वहाँ तक पहुँचने के लिए जितना एफर्ट लगा है, जितनी उसने अपनी स्किल्स को इम्प्रूव करा है, जितना भी उसने जो भी स्ट्रगल करा है वहाँ तक पहुँचने के लिए, उस चीज़ को आप ध्यान में रखा करिए, ना कि आप इस चीज़ को कि आपके चैनल पे व्यूज़ कितने आ रहे हैं हम आपको उतना पे करेंगे। सेकेंडली, जब कोई चैनल लाइक छोटा होता है, फॉर एग्जांपल छोटा है इन द सेंस पाँच हज़ार दस हज़ार सब्सक्राइबर्स होते हैं उसके, अब ये मत कहने लगना मैं अपने चैनल को बहुत बड़ा समझ रही हूँ, नहीं। जिस चैनल के पाँच या दस हज़ार सब्सक्राइबर्स आते हैं, अगर उस चैनल पे फॉर एग्जांपल पचास हज़ार व्यूज़ भी आ रहे हैं, तो इनका आर्ग्यूमेंट ये होता है कि आपका भी चैनल, आपका भी फेस वैल्यू उतना नहीं है, आपका इंगेजमेंट इतना नहीं है, तो आपके व्यूज़ इतने आ रहे हैं, आपके सब्सक्राइबर इतने नहीं है, तो भी हम आपको इतना पे नहीं करेंगे। तो आप देख रहे हैं सब्सक्राइबर अगर होते हैं, इंगेजमेंट होता है, आ, कोई फेस वैल्यू आपकी बन जाती है, तो ये व्यूज़ पे आ जाते हैं। लेकिन जब छोटे चैनल के व्यूज़ आने लगते हैं तो ये इंगेजमेंट, सब्सक्राइबर, फेस वैल्यू की बात करने लगते हैं। सेकेंडली, अगर आपको ये लगता है कि आप व्यूज़ के अकॉर्डिंग ही पे करोगे, तो जिस वीडियो के लिए अगर आप फर्ज से आपने दस हज़ार रुपये दिए हैं, ठीक है, और उस वीडियो पे कभी-कभी एक मिलियन व्यूज़ भी आ जाते हैं, पचास हज़ार व्यूज़ भी आ जाते हैं, एक लाख व्यूज़ भी आ जाते हैं, तो आप फिर उतना अमाउंट क्यों नहीं देते हो? अगर व्यूज़ के अकॉर्डिंग दे रहे हो तो एक मिलियन वीडियो, एक मिलियन व्यूज़ पे अगर आपकी वो प्रमोशनल वीडियो है तो आप दे दिया करो दस लाख रुपए। नहीं देते हो ना, वहाँ पे आप व्यूज़ काउंट नहीं करोगे क्योंकि आपको ज़्यादा पैसे देने पड़ेंगे। लेकिन आप जो कंटेंट क्रिएटर्स हैं, जो वीडियो क्रिएटर्स हैं, उनको वीडियो क्रिएटर समझिए, उनको उनमें और sales person, nothing against sales person, but एक जो वीडियो या फिर कंटेंट क्रिएटर होता है और एक जो सेल्स पर्सन होता है उसमें अंतर होता है। एक वीडियो क्रिएटर का काम होता है अपने हंड्रेड परसेंट एफर्ट देना वीडियो में, फिर चाहे उस वीडियो में सौ व्यूज़ आएँ या एक मिलियन व्यूज़ आएँ। तो अगर आपको you know sales person चाहिए तो उसके लिए अलग से आप सेल्स पर्सन हायर करिए, बी डी ए हायर करिए, लेकिन जो कंटेंट क्रिएटर्स हैं उनको आप सेल्स पर्सन मत समझिए। तो इस टाइप के सभी ब्रांड से मेरा हाथ जोड़ के निवेदन है कि मेरे पास अपने किसी भी चीज़ के प्रमोशंस के लिए मत आइए, क्योंकि अगर आप आएंगे तो मैं वो पैसा चार्ज करूंगी जो मुझे लगता है I deserve, वो नहीं चार्ज करूंगी जो आप मुझे बोलेंगे या आप मेरे व्यूज़ के हिसाब से मुझे गिनवाएंगे, ठीक है। और बाकी मैं तो आपके पास आती नहीं हूँ प्रमोशंस के लिए, आप खुद आते हैं, तो आप अपनी जगह खुश रहिए, मैं अपनी जगह खुश हूँ।